इसका मतब्दों ये हुआ, कि जिसके ठंडे का धव होगा, और जो कहता कि मैं धबंग हूँ, मंत्री बने का पागा। सतर पलस लोग हर्याना में नहीं चुनके आएंगे, आपने विधान सभा सतर देखा भी सले जिनों, चुटकले बोले जारे है, शेरो शायरी बोली जारी है, ऐसे अलगता है, जैसे कपिल सर्वास होए, केक मंत्री का बेटा मंत्री बनेगा, मेले का बेटा मेले बनेगा, क्या किसान का बेटा किसान ही बनेगा, मेले मंत्री नहीं बने शकता का, जब इतने पावर फूलों के हार गए, इनके पले तो पावर ही नहीं है, यह कोई कोंगर्स वाले जोटर जाएंगे, मैं ते शीदा बात बोलता हूं का, अगर मंत्रियों की नहीं चलते, तो फिर सरकार मुख्या मंत्री के लाबा ऐसा कौन सा मंत्री है जिसके चलती है चोर को मत बोग करनो ये छोटा सा चोर था चोर की मोसी को पगड़ो अब इल्ली के देख के बुत्र नांके बंद कर ली मंत्री तो जब ही काम करेंगे जब तलवार लटकी रही ये मुख्या मंत्री जी उन लोगों को लोली पॉफ देना चाहते हैं जिनका नंबर नहीं लगा अरे कई विधायकों के आंखों में अंसु देखे मैंने कौन कौन से विधायक है जिनकी आंखों में आपने आंसु देखे नमस्गार मैं आपका मित्तर सर्व मित्तर मसला है मेरे साथ रौकी मित्तल है जो कभी हर्याना के सीम मनहुरलल खटर के पब्लिसिटी चेर्मेन हुआ करते थे अब इनका फॉन आया कई बार कि ये कुछ बोलना चाहते हैं ये अंदर से भरे पड़े हैं आज हम इनको सुनते हैं मसले कही हैं ताजा मसला है जो भी हर्याना में मंत्री मंडल का विस्तार हुआ है दो नए मंत्री बनाए गए है शरुआत उसी से करते हैं मतल साब साथ बनाके चलते तो साइद आपकी छुटी ना होती आप इससे भी आगे जाते और कुछ ऐसे लोग हैं जो सीम साब की तारिफों में दिन रात समय बांते थे पूल बांते थे जी हजूरी करते थे आज वो सारे मंत्री मंडल साइबसरी की सरकार हैं मैं कई जत्यों की कई लोगों की ऐसी बात करूँ आज सबसे पहले में बालही की समाज की बात करता हूं पांच उनके पीसरब बालमि की जी दूबरा जित किया है, उनको भी बनाए जा सकता था, जबकिछ बनाना चाहिए,। और हमारी सअकार हिंदूता और हिंदूता हो इंदूता मों को मानती और सबसे बड़े हिंदुrati जो लोग है जो चाती है जो सबसे बड़ा बालमी की समाज को मांता था राजपूस समाज 90 वोट देता है उनकी अंदेकी हुई नैन पाल रावजी जो सीम साब को इतना गुर्णगान करते हैं वो वचारे कई बार तो एक बार एक दो बार में बुरा ही करता था पांचार मेले बैठे होते हैं तो मुझे भी टोकते थे के रोकी भाई यू आर र गया लेकिन limited मंतरी मंतरी तो limited ही बनेंगे ना लेकिन सभी का नमबर रहा है सारी कास्टों का समीका देखो ना बनाना चाहिए और जो अच्छा काम कर सकते हैं अबे आदव जी हैं आईये से दभारा बनका याए उनकी सिवहों का लाब उठा सकता दाहर्या और शीम साभी उ तक जजर इसके अंदर एक भी कोई मंतरी नहीं है जबकि उड़ा साब का गड़ है गोड़ कैसे डूटेगा जाओं वहां से कोई पावर भूल होगा वह मोड़ों लीजी को पावर भूला सकते थे ब्रामन एंदब पर परशेंट ब्रामन बीज़ेगों बोट करता तिन तिन स सफब्स्टाइए उसके बाद हम गड़ीन देखिये तो गल्द है लगला यह जो सिश्टम के साथ है काम करना चाहिए या तौँ के इतने दोट पढ़ते हैं फ्रस्टों के बढ़ते बालमी t मग्यड़े तो हम किसी गढ़ते कर सकते खासकीन इनको 90 प्रसेंट वोट बोट ह यह मुख्यमंद्री का अपना अधिकार होता है वो किसको बनाए ना बनाए और अभी जो महकमे दिये जो यह आने वाले टाइम में जंता बोलेगी कि हमारा भी अधिकार है जो हमारी हमारे जफ्ती को हमारे निताउगवागे करेगा हम उसको वोट देंगे ए मैं खुद मानता सकते और इग्नोर करके देखा है चंडीगड के अंदर चंडीगड में क्या हुआ को इसको यह लगता था कि बीजेपी के सताय लोग को बोट देंगे लेकिन कोंगर्स ने भी कभी मुद्दी ने उठाए हम जंता के तो क्या हुआ आम आदमी पार्टी आ गई अर्चोद्र स चाहरे हार गए और यह आप पंजाम में होगा यहां भी 80% नहीं चीरे आएंगी और उसके बाद यही आल हर्याने में होगा 70 पलस लोग हर्याना में नहीं चुनके आएंगे और 20 भी वह लोग चुनके आएंगे जो अच्छा काम करेंगे मैं तो एकी बात कहता हूं यह तो चुटकले बोलने हैं शेरोशायरी करनी है तो कपिल जर्मा सोवे जाएंगे बंबे इदर क्या कर रहे हो कहां तो तो तुम्हारे को इसलिए चुनर काहरने के मुद्धे उठाओ तुम में मजे ले रहे हो नो टंकी कर रहे हो जब लगता है कि सत्तापक्स कोई काम करने वाल मखाउट कर जाते के करने तो उसकुरते आरे जब कुछ तुम्हें लग रहा के गल्त हो रहा है मकाबला करो कुछ बोलो जनतां को लगे कि हाम हमारे मुद्धे उठारे हैं आज कोई किसी के मुद्धे निउठा रहा आज एक ड्रामा पर्टी होती है ना वो होता जा रहे कि बिल्टर मसों में क्या होता है यही तो होता है लोग मज़े ले रहे ये राज थोड़ी कर रहे है राज के मज़े ले रहे आरे भाई इनको लगता है कि बीजेपी किता है ये लोग कंगर्स को बुर देदेंगे ओ भाई जो तिसतरा बंदा बार बार एंट्री मार रहा हर जग सकता है तो इन मंतरीं करleader इंका क्योंस्ट निए वह कंद्ट थू क्या कि बेट्य वियोंस्ट भूण भब करे गाए अर्या व्यृकार यूंकρε ृख युशान-बियू-भा-म्या-सुष्षि- पक्योड-मिक्षूण-वाइ-4 최िजभ ते जो हर्याना के MLA है नब बे तो उसमें से मतलब 15 BC आएंगे बाकि सब नए चेर आएंगे नए चेर आएंगे क्योंकि लोगों ने देख लिए कि फ्रेंडली मेंच है एक दूसरे का में खाओ PUS करो मितरो बैस को काम चल रहे हैं बड़े बड़े भी हार जाएंगे जैसा पिछ होगों कोरने की I CMA कुछाने को मैं जाने करते हैं कोई चलती नहीं आरे कारिया चलती नहीं है हम नियुदे नहीं की दो कारीया चलती है उनमि पर पावर किस के पास है कौन सरकार चलाता है? अगर मंत्रियों के नहीं चलती तो सरकार कौन चलता है? जिस बंदे का मैं पिछली बार बार नाम लेता था और उसी बंदे ने मेरे को जेड़ भेतिया क्योंकि यहां तो बीजेपी में तो बीजेपी वाड़ोंगी तो चलती है बार वाड़ोंगी चलती है यह थी बीजेपी वाड़ोंगी चलती है रोक के मितल क्या जेड़ में जा जब तो यह सारे भी पक्सपारे बोले नहीं जैसे साप सूंगया अब तीन सवा तीन क्रोड के मामने मुशनकूद कर रहे हैं और देखो कमाल की बात हर नेता बोलेगा सब्सक्राइब करेंगी गेराव पता कि इसको कहते हैं जो जबरदस्ती ओपीज में के आगे धरना देना यह पहले प्रेड़ ग्राउंड के तो बोरिये बिचा लेते हैं स्टेज लगा देते हैं चाई पड़ी का प्रबंद उस्ता है कुर्शियां बिची होती है फिर घराव करोगी यह एक जगे बनार कि वहीं बैठके घराव करता हैं जो लाच तक जैए अरे घराव तो चंडीगर करो जाके सरकार सब्सक्राइब बैठती है जो स्पीएससी के अधिकारी कि बाद उसकी चुटी होगी पिर घराव किसका कर रहे हो गिराव इसको गरूना जो सरकार क प्रिश्याम को बोलेंगे कैसा लगा रेकोड़ा तुने ऐसा निबोना चीएगा सत्तावाले थोड़ा ध्यान से यह आपके भाई है यह बाते होती है जैसे आप कहते कि इनकी चलती नहीं है जो मंत्री है विद्धायकर नहीं चलती है मुझे कोई ऐसा है मतलब जिसकी चलती ह कोई ऐसा मंत्री है जिसके चलती है मुख्य मंत्री के लावा ऐसा कौन सा मंत्री है जिसके चलती है एक बापता हो अर्बन लोकल बोड़ी चले गई अभी वी साब की इनका बस चले तो वो गर्या मंत्र अले भी चीलने और कई बर परियास की है और अब भी साहित परियास मे हो गई तो यह क्या है जब मंत्रियों के विभागी शेफ नहीं है तो फिर क्या हो मनुवे में जगे गया भी भिवानी के अंदर एक मंत्री के गुर्गे कहते के रोकी मितल को बोलने मत देना कहीं भी यह भाई चारा बेबात करेगा तो सरकार को दिक्कत हो जाएगी इतना खो कौन सा मंत्री है अब रश्टाचार को रोको अत्याचार को रोको जो डेली फिरोतिया मांगी जारी है मर्डरों ने उनको रोको आज कानुन मिवस्था को बिलकुल जंग लग चुका है हरेने के अंदर उन्ची चो को रोको एक पुलिस वारे को बोलते हैं के पनसुर विख को पकड़ो ये रेक्ट चला कोन रहा है अभी लुद्या ने मंबलाश्ट हुआ गागंदीप नाम का विक्ति जो साथ ही मर गया बला उसे ने बालाश्ट किया लेकिन कमाल की बात है कि उसके जितने पिछे गुरुगे थे सारे पकड़ में आ रहे हैं जर्मनी ते पकड़ पकड़ जा रहें तो फिर ये क्यों नहीं बात करते हैं लेकिन मुख्य मंतरी कहता है कि हमारी सरकार में परचे कर्चे नहीं चलती अभी भी तो हम बक्षेंगे ने अगर होई पकडडा कैदा है तो हम बक्षेंगे ने पर्ची नहीं चलती पर्चा चलता जady कराई तो तो हम यह पक्ष Co ऑगे ला yak स्कूं ऐसे थोड़ी हो जाएगा मतलब हरयाना को चला रहा है बाहर का कोई हरयानावालों की चलती नहीं चलती होती तो कारिया करता तो यह बोला जाता है कि भी मैरिट पे नोगरी मिलेगी वह विच्छिए चुप हो जाते हैं उनको तर पता लगा ना कोनगी मेरिट के पर चल रही ह ये तो काम हो गया ना भई माल खाये में दारी डंडे खाये बंदरी हम तो डंडे खाने के लिए है सरकार कहती है कि आम घरों के बच्चे लग रहे हैं गरीब घरों के बच्चे लग रहे हैं पहले ऐसा होता नहीं था बड़ी नोक्रियों पर कोन्से लग रहा है बड़ी नोक्री नोक्री देदों कुछ देदों परी में देदी और जब मोटी मोटी रखम लेने वारी है उसका वेट तो लगे लो तो पर ही मसला है फिर चैट पकड़ी गई जो पांच करोड़ की वो बंदा का है हुड़ा साब पांच करोड़ी चैट है फिर उन नाम क्यूं ने ले ले यह तो पर मिल गए जारे यह फिर नाम बताओ प्री मसला हल कैसे होगा उनको बताना चाहिए कि नहीं पताना चीए यदी मालूम मैंने बोला तो 15 क्रोड़ का माना मैंने नाम बताया थो नहीं बताया था जर चला ग पड़ेगा कि आप कैसी सरकार चाते हो जब तक अच्छे लोग सरकार को नहीं चलाएंगे सबसे पहले तो सीमा उसकी जितने लोग हैं सबकी चुट्टी कर देनी जिए और इमांदर लोगों के हरेना में कमी नहीं है हमारे लोग तो भी चैरे जो काम करने वाले थे वो तो दक मतलब वह नराज से हैं आंदर खते मतलप हैं लेकिन बोलते ने किने नराज से ही ने नराज से और साहाँ ने वह पिनी काहिम वह पलते हैं तो कुछ सुनेगा किसको सुनाए इसलिए चुप रहते हैं कुछ सुनने वाले निए इभी परचा देशाथ हो तबी सीम साब तो पल्टेंगे निए अभी और एक और कुमाल की बाद बताता हो सीम साब का एक ब्यान देखाऊगा आपने कि ये मेरा फास्ट एंड लास्ट है मंतरी मंदल का विश्थार मंतरी तो जबी काम करेंगे जब तलवार लटकी रहेगी कि कभी भी छुटी हो सकते गल्ट काम किया तो तुमने सेर्टिफिकेट दे दिया कि जैसे मर्जी एस करो कमा खाओ जबर जी करो तुम्हें कोई हटाने वारा नहीं है क्योंकि सीम साथ तुमारे साथ है ये क्या मसला हुआ लोग तो कहते हैं कि अच्छा काम ने करोगा हटा देंगी इसका मतलब जो परची करते रो परशाचार करते रो ये विचारचा कि मुख्यमंतरी तो किसी और को मंतरी बनाना चाहते थे लेकिन उपर सेнул हई कमान सी कोई और मंतरी लेकर आगया मंतरी पर पर ये मुक्यमंतरी जी उन लोगों को लोली पोप ढगाा जिनका नमबर ने लगा बहुत भाई मैं तो तुम्हारे बनाना चाहता था और ये तो उपर से आधेश आगे ये कौण सा तरीक है उपर से तो अधेश रोकी मितल गे थे गया वे रोकी मितल को जैड में डालते के मोदी जी ने बोला था वह तो खट्र साव ने डाला ने मेरे में गोजैड में ये कुए बनाने वाहिं को लोलीपोव देने वाहिं अरे कई विधायक को पने आँक्जвор करते हैं कई वीधायक। ईतने इमान्दार हैं स्थेथे हैं जो रात कोई सपने में बड़वडाते कर भी मेरे कारिया करता हूं का क्या बनेगा वहीं जब अमेले विधायक बचारे तरफ रहें तरस रहें उनकी कोई सुनने वाला नहीं है तो रोकी मितल पहले तो मेरे गड़के कहते थे कि तुन्हें गल्ट किया सीम साब क्या आगे क्या जूरती पंद्रह सक्रोड का इसाब म कि मंतरी मंडल में एंट्रियों निची इसका मतबलतों यह हुआ कि जिसके डंडे का दम होगा और जो कहता कि मैं धबंग हूं कोई मंतरी बनेगा बाकी कोई निए बनेगा चले थैंक्यू सो माच आपने हमारे साथ बातचित की और आपने सुना रौकी मित्तल को रौकी मित्तल इससे पहले भी कई बार बोल चुके हैं और सरकार पर बड़े बड़े आरोप लगा चुके हैं सरमित्र भाई आरोप लगाता मैं सच बोलता हूं मैंने जब बोला था उस बंदे का नाम केतने एरप एका गोटाला हो गया यदि सारा भी पक्स मेरा साथ दे देता तो यहां तक नोभीती ना थी मैं हमेशा सच बोलता हूं इनको आई ना दिखाता हूं कि फ्रेंडली मैच क्यों डाला को दर जाएंगे बलराज कूंडू जी पर छप्ने विकास के बारे में बचयारे जब चार पांच कठे होते हैं दो बॉराही करते हैं अर्वाई सब बैसा फिर ना पनाой पबलिक के साथ जमता सब जानती है और आप एक बात बोलता हूं कि ये सता पक्साना जाना है अगली बर पता नहीं कोन आएगा कोन जाएगा लेकिन अपने जमीर को मतमरिये अपने स्वाभी मान को जगाए और हर्याने के हित की बात करिये कारिया करताओं की बात करिये चली आपने सुना इनको कभी publicity chairman हुआ करते थे यानि सरकार की publicity किया करते थे रौकी मितल वो क्या मंदरी की publicity किया करते थे लेकिन आज कल किस तरह की publicity कर रहे हैं या क्या बूल रहे हैं वो आप जानते हैं इस बात्चित पर आपका क्या कुछ कहना है या रौकी मितल जो आज ब ताकि तमाम लोग अपनी राय दे सकें और अगर आप चाहते हैं कि सही रिपोर्ट आप लोगों तक पहुंचे तो फिर आपने दम असला को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलोर जरूर कर लेना है ताकि हमारी अगले वीडियो आप तक पहुंच आए नवाद, नमस्कार, अदाब, साचरियकाल, राम राम